Pregnancy का नौ महीने का सफ़र यानी एक महिला के जीवन का मानसिक और शारीरिक बदलाव का समय होता है। प्रेगनेंसी के अवस्था में गर्भवती को अपनी सेहत का ध्यान रखना होता है ताकि गर्भ में पल रहे शिशु का विकास अच्छे से हो और इसके अपोजिट डिलीवरी के बाद का समय होता है। नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार में आपका स्वागत करती हूँ। डिलीवरी के बाद माँ अपने स्वास्थ्य के प्रति इतना ध्यान नहीं देती है क्योंकि तब उसका पूरा ध्यान अपने शिशु के पालन पोषण की तरफ रहता है और ऐसे इसमें वजन का बढ़ना, शरीर का फूलना शुरू होता है और फिर वेट गेन होने के कारण कई सारी तकलीफें भी शुरू होती है। तब अपने पेट को अंदर करने के लिए और फिगर को दोबारा शेप में लाने के लिए बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। इसीलिए प्रेगनेंसी के समय ही आफ्टर डिलीवरी आपको क्या-क्या करना है इसका ध्यान शुरू से रखना है। आफ्टर डिलीवरी सही आहार, रेगुलर एक्सरसाइज आपको आपका पेट अंदर करने में और फिगर को दोबारा शेप में लाने में हेल्प करता है। चलिए जानते हैं वह कौन-कौन सी बातों का ध्यान आपको रखना है आफ्टर डिलीवरी ताकि आपका वेट ना बढ़े और आपकी फिगर पहले जैसी हो जाए। पहला है वॉकिंग। डिलीवरी के बाद डेढ़ महीना आपको रेस्ट करना है और फिर नियमित वॉकिंग आपको स्टार्ट करनी है। वॉकिंग से डिलीवरी के बाद वजन घटाने में हेल्प होती है। इतना ही नहीं, आपको दिन भर तरोताज़ा महसूस होता है। रोज़ाना चलने से शरीर की हड्डियां मजबूत होती है, मांसपेशियां भी मजबूत होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। इसके अलावा आप योग भी कर सकती है। इसमें आप प्राणायाम, भुजंगासन, गोमुखासन, शवासन जैसे योगासन भी कर सकती है। योगासन करने से आप तनाव फ्री और खुश महसूस कर सकती है। दूसरा है डिलीवरी के दो से तीन महीने बाद आप नियमित रूप से लाइट एक्सरसाइज शुरू कर सकती है। इसमें आप वॉकिंग, जॉगिंग, एरोबिक्स इत्यादि व्यायाम स्टार्ट कर सकती है। तीसरा, डिलीवरी के बाद वजन कम करने के लिए आपको एक्सरसाइज के साथ-साथ अच्छा आहार लेना उतना ही ज़रूरी है। स्तनपान कराने के कारण माँ को बार-बार भूख लगना सामान्य है और यदि आप तब अनहेल्दी खाना खाती है तो इससे आपका वजन बढ़ेगा। ध्यान रखिए, आपको ब्रेड, बिस्किट्स, तला हुआ खाना, स्पाइसी खाना नहीं खाना है। आप ड्राई फ्रूट्स, पॉपकॉर्न, ओटमील, हरी पत्तेदार सब्जियां, ताज़े फल, साबुत अनाज, मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट भरपूर खा सकती है। इसमें आपको कैल्शियम, प्रोटीन, मिनरल्स भरपूर मात्रा में मिलते हैं। इन चीज़ों का यदि आप सेवन करती है तो आपको हेल्दी फील होता है और साथ में आपका वेट भी नहीं बढ़ेगा। क्या आप जानती हैं, माता अपने शिशु को जितना अधिक स्तनपान कराएगी उतनी ही ज़्यादा उसकी कैलोरीज जल्दी बर्न होती है।
स्तनपान कराने से आपके शरीर पर जमा हुआ एक्सेस फैट जल्दी और सेफली कम हो जाएगा, जिससे बढ़ा हुआ वजन भी कम होने में मदद मिलती है। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा आपके शिशु को आपको फीड कराना है। पांचवा है, डिलीवरी के बाद शरीर को हाइड्रेटेड रखना ज़रूरी है। इसके लिए आपको रोज़ाना 10 से 12 ग्लास पानी पीना है। यदि आप पर्याप्त मात्रा में पानी पीती है तो पेट अच्छे से साफ होता है और उसमें भी आप यदि हल्के गर्म पानी में नींबू और शहद डालकर पीती है तो अतिरिक्त चर्बी जल्दी पिघलती है, जिससे एब्डोमिनल गर्थ जो बढ़ा हुआ है वो कम होने में मदद मिलती है। नंबर सिक्स, टेंशन ना ले। टेंशन, स्ट्रेस, एंजाइटी से जो हार्मोन सिक्रेट होते हैं उनके कारण मोटापा बढ़ता है। इसीलिए तनाव से दूर रहे, चिंता ना करें, नियमित मेडिटेशन करें, सुमधुर संगीत सुने और आराम करें। सातवां है, डिलीवरी के बाद आपने अपने फिगर को शेप में लाने के लिए आपको पर्याप्त मात्रा में नींद लेना भी आवश्यक है। आपको कम से कम छः घंटे सोना है। यदि आपकी नींद पूरी नहीं होती है तो आपको डाइजेशन संबंधी तकलीफ हो सकती है, जिसके कारण प्रॉपरली फूड एब्जॉर्प्शन नहीं होगा और आपको थकान महसूस होगी। और यदि डाइजेशन डिस्टर्ब होता है तो वज़न कम करने की प्रक्रिया भी धीमी हो जाती है। इसीलिए पर्याप्त मात्रा में नींद लेना आवश्यक है। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान में रखना है। आपका आहार नियमित ले, व्यायाम अच्छे से करे, पर्याप्त नींद ले और स्ट्रेस टेंशन से दूर रहने के लिए योगासन तथा मेडिटेशन करें। इन सभी बातों के साथ साथ आप यदि गर्भावस्था में हैं तो आपके शिशु को अच्छे संस्कार दे। हाँ, यह पॉसिबल है गर्भ संस्कार से। ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आप जो जो बातें सब सीखती है वह आप आपके शिशु तक पहुंचाती है। इसीलिए आप घर बैठे ही संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप ज्वाइन कर सकती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे जाके डाउनलोड करें संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और घर बैठे ही बनिए extraordinary mom of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।